हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब होप आप सब सही होंगे आज यहाँ पे 27 फेब्रेरी हैं इंडिया में तो कल होगे शिवरात्री यहाँ पे आज है तो उमीद करता हूँ कि आप सब लोगों ने बहुत अच्छे से सेलिब्रेट की होगी और भवान भोले नाथ आपकी हर मनो कामना पूरी करें तो हमारे यहाँ पे आज है शिवरात्री कैनाड़ा में एलबर्टा एड्मिंटन सिटी में हम रहते हैं तो सुबह के आज सिंदू का फास्ट है यह वाइफ का फास्ट है और हम आवी सारे मंदिर जा रहे हैं हैं अगयों के तो चलते फिर मंदिर आपको दिखाता हूं जाए आगे आगे का अपना ब्लॉग कैसे रहे तो सब तयार हो गये हैं तर्श ने अपनी जैगेट पहन लिए तर्श अपने शूज पूदी पैन रहा है तो फ्रेंड्स जैसे इंडिया में कहते हैं शिवरात्री में बारिश होती है यहां पर बरफ पड़ रही है हलकी हलकी यह देखऊ आपको मैं आखिफाओ एब यहां पर हो तो चलू बोलेनाथ की किरपा कहीं बारिश युकांछिल है कंभी बिठ वार पखा़ो så कि अब अब हम आपको लेकर चलेंगे क्वा तो यहां पर तो गाइज हम बैठ चुके हैं गाड़ी में बहार थोड़ा साज मौसम खराब है बरह बारी हो रही है तो अब चलते हैं यहां से 15 मिनिट की ड्राइव है टेम्पल की तो फिर आपको टेम्पल के अंदर की दिखाएंगे वीडियो और की सेरिया में है वो तो हमने अपनी क्योंकि टेम्परिचर वहार जालों तो नहीं है लेकि माइनस तीन ही है सितार दर्श थोड़ा सा दुस्सा हो रहा है ओके चलिए फिर मिलते हैं तो चलिए दोस्तों अब हम निकल गए हैं और आज जैसे कि आप फ्रंट में देख पा रहे हो कर दाथ से थोड़ी सी परंबा हैं यहां पर जब भी हम मंदिर या गुर्द्वारा जाते हैं थोड़ी एक अलग सी एक्साइटमेंट होती है अलग सी एनर्जी लेबल होता है आज महा शिवरात्री का पर्व है महवान महलेनात की किरपार सब पे बनी रहे करते हैं कि आप लोगों ने भी इंडिया में बहुत अच्छे से सेलिब्रेट की होगी शिवरात्री और यहां पर भी जितने अमांट ऑफ पीपल हमारे लोग हैं इंडियान हैं सब अच्छे से ही सेलिब्रेट करें और आज मंदिरों में बहुत ज़ॉदा भीड होने वाली मंदिर में आज पूरे दिन का उनका अपना अलग अलग फंक्शन है उसे प्रात्री के उकेशन पर सूबह से लेकर श्याम तक है तो चलिए थैंक्यू सो मच हमारे साथ बने रहने के लिए तो दोस्तों यहां पे ड्राइव थोड़ा सा केरफूली करें आगे आप यह परपल कलर का यह पिकप ट्रक देख रहे हूं यह यहां पे ट्रैफिक कंट्रोल वाला है आपकी स्पीड 70 से उपर हुई तो यह आपको टिकट देरीगे इंडिया में कहते है ना कि माम में तो चलिए सेफली ड्राइव करें इनसे भी बचें रोड की नॉलेज होनी चाहिए कहां पे आपको यह मिलेंगे आपको पता होना चाहिए ड्राइव सेफ करके यह लोग होते हैं बी केरफूल वाइल ड्राइव यह नोट स्पीड आप तो फ्रेंड्स यह देखिए हम टैंपल में पहुंच चुके हैं यह है यहां का एट मिंटर हिंदू टैंपल और फिफ्टीन मिनट की ड्राइव है यह देखिए तो आज यहां पर बहुत जादा ट्राइविक भी होने वाला है बहुत जादा घीड़ भी होने वाली है लेट सी हमें पार्किंग मिल पाती है कि नहीं मिल पाती है I don't think so बाट चलिए देखते यह है एड्मेंटन हिंदू टेंपल जो कि आज शिवरात्री के उपलक्ष में डेकोरेड भी किया हुआ है बहुत अच्छा लगता है कि हम इतने दूर होकर भी अपनी चीज़ों को एटलिस्ट फॉलो कर पा रहे हैं अपने कल्चर को कहरी रख पा रहे हैं अपने जो भी हमारे फास्ट आते हैं चाहे क्रिशन जनमास्टमी हो शिवरात्री हो तो यहां पर ऐसे ही लोगों की भीड़ लगती है विच इस वेरी नाइस टू तो सिए हेलो फ्रेंड्स आफ्टर 15 मिनिट ड्राइब हम पहुंच चुके हैं अड्मिंटन हिंदू तैंपल यहां पर पार्किंग में बहुत ज़्यादा दिक्कत आई आई आज पूरा पार्किंग लॉट फुल है यू कन सी बड़ी मुस्किल से हमें पार्किंग स्लॉट मिला यह अब बच्चे उतर रहे हैं इसके बाद यह राइट बैक हमारे पीछे है टैंपल हम जाएंगे टैंपल में तो दर्शु भी रेडी है दर्शु सिदार्थ पी सिदार्थ चले अंदर है तो चलो अब चलते हैं मंदर बच्चे नदार्थ थान से हुआ है नहीं है नहीं है नहीं है नहीं है मोई तिक आप जय कर्दोग जय हो महाँख आप आप तो गाइस मंदिर के अंदर है आप यहां पर देख सकते हैं आज काफी सारी भीड है और बहुत सारे यहां पर हमारे जितने भी एटमिंटर में इंडियन्स लोग हैं सब आज आए हुए है तो बहुत अच्छा लग रहा है देखते है आई होप आपको भी यह वीडियो पसंद